हेलो फ्रेंड्स, चलिए हम समाकलन के प्रश्नों को आगे करते हैं। देखिए लिखा हुआ है, समाकलन लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन है आज आपके लिए, एक्स स्क्वायर ई की पावर एक्स और एक्स की पावर तीन है। क्या लिखा है? एक्स स्क्वायर ई की पावर एक्स और एक्स की भी पावर तीन है। इस क्वेश्चन का हमें समाकलन करना है एक्स के सापेक्ष। आप देखो एक्स की पावर तीन है, ये एक्स की पावर दो है। यदि आप एक्स की पावर तीन को टी मान लो तो एक्स की पावर तीन का अवकलन करोगे तीन एक्स स्क्वायर, तो कहीं ना कहीं एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। जी बिल्कुल मिल जाएगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, एक्स की पावर तीन को टी मान लेंगे। फिर से समझिए, एक्स स्क्वायर ई की पावर एक्स और एक्स की भी पावर तीन है। हमने क्या किया, एक्स की पावर तीन को टी मान लिया ताकि हमें एक्स स्क्वायर डी एक्स मिल जाए। बिल्कुल मिल जाएगा। एक्स की पावर तीन को टी मानोगे, दोनों पक्षों का अवकलन करोगे, यहाँ पर एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला लगाओगे तो तीन स्टार्टिंग में आ जाएगा, घात में से एक कम हो जाएगा। तो तीन एक्स स्क्वायर, इसको डी टी बटा डी एक्स, ये डी एक्स इधर आ गया, एक्स स्क्वायर और तीन बटे में आ गया, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स बटा D T, x square D x बराबर डी टी बटा तीन। अब सवाल में जहाँ भी एक्स स्क्वायर डी एक्स होगा वहाँ हम डी टी बटा तीन रख देंगे। देखो एक्स स्क्वायर ये ना डी एक्स ये रहा, इनकी जगह डी टी बटा तीन रख दिया और ई की पावर एक्स की पावर तीन की जगह ई की पावर टी हो गया, क्योंकि एक्स की पावर तीन की जगह टी कर दिया। अब हमने क्या किया, एक बटा तीन को बाहर रख लिया, ई की पावर टी डी टी। अब ई की पावर एक्स का समाकलन हमें क्या पता है, ई की पावर एक्स ही होता है एक्स के सापेक्ष, ये टी है, टी के सापेक्ष ई की पावर टी होगा, प्लस सी। टी तो हमने माना था अपनी तरफ से, टी दरअसल था क्या, एक्स की पावर तीन, तो एक बटा तीन ई एक्स की पावर तीन plus c. This is your answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिखा है एक्स स्क्वायर सेक एक्स की पावर तीन डी एक्स। यहाँ पर भी देखिए ये एक्स स्क्वायर है, ये एक्स की पावर तीन है। क्या आप एक्स की पावर तीन को टी मान सकते हो? बिल्कुल मान सकते हो। दोनों पक्षों का अवकलन करोगे, तीन एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर D T, x square D x बराबर डी टी बटा तीन, वही बात, ये बात होगी। तो एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह डी टी बटा तीन हो गया और सेक आ गया, एक्स की पावर तीन की जगह टी आ गया, एक बटा तीन बाहर आ गया सेक टी। और सेक टी का समाकलन क्या होता है, log sec x plus tan x, यानी कि एक्स की जगह बस टी है, log sec t plus tan t. अब हमने टी का मान वापस रख दिया, टी का मान वापस रखने का मतलब जहाँ टी था वहाँ एक्स की पावर तीन रख दिया, तो आपका आंसर आया एक बटा तीन log sec x cube plus tan x cube plus c. This is your answer. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, हमें बहुत अच्छा लगता है आपकी रिप्लाई करते हुए, आप लोगों की क्वेरी को सॉल्व करते हुए। नेक्स्ट देखिए सवाल नंबर तीन लिखा है एक बटा x square sine one upon x d x. अब देखो ये एक बटा एक्स स्क्वायर, ये एक बटा एक्स, अगर आप ध्यान से देखोगे एक बटा एक्स का जब आप अवकलन करोगे तो एक बटा एक्स स्क्वायर बनता है, हालांकि वो माइनस में बनता है लेकिन बनता तो है ना। एक बटा एक्स को यदि आप समाकलन अवकलन करोगे, एक बटा एक्स का अवकलन करोगे तो माइनस के एक्स पर एक बटा एक्स स्क्वायर आएगा। तो हमने एक बटा एक्स को टी मान लिया, एक बटा एक्स का देखो एक्स की पावर माइनस वन कर दिया ऊपर जाकर, ये टी कर दिया। अब एक्स की पावर एन का, एक्स की पावर एन का आपने अवकलन किया तो माइनस वन स्टार्टिंग में आ गया एक्स और एक कम हो गया, माइनस वन में से एक कम और हो जाएगा माइनस के टू, ये डी टी बटा डी एक्स हो गया। माइनस वन जो का तो ये एक्स की पावर माइनस दो ऊपर है, नीचे जाके प्लस हो गया, तो डी टी बटा डी एक्स, इस माइनस को इधर भेज दिया तो आपका क्या बन जाएगा one upon x square d x बराबर माइनस डी टी। फिर से समझिए, वन अपॉन एक्स को हमने एक्स की पावर माइनस वन कर दिया, ये टी कर दिया, माइनस वन यहाँ पर है, एक कम हो गया एक्स की पावर माइनस दो, ये minus one upon x square हो गया बराबर डी टी बटा डी एक्स हो गया। अब हमने क्या किया, इसकी ब्रज गुना कर दी, डी एक्स इधर आ गया, डी एक्स बटा एक्स स्क्वायर माइनस के डी एक्स बटा एक्स स्क्वायर बराबर डी टी। अब ये one upon x square d x नहीं कहीं, ये इधर आके माइनस कर दिया हमने। अब हम क्या करेंगे, जहाँ भी सवाल में एक बटा एक्स स्क्वायर डी एक्स होगा, जहाँ भी सवाल में एक बटा एक्स स्क्वायर डी एक्स होगा वहाँ हम माइनस डी टी रख देंगे। देखो रख दिया तो साइन ये रहा और इसकी एक बटा एक्स की जगह हमने टी कर दिया। अब हमने क्या किया, ये बन गया आपका minus sine t d t. अब साइन टी का समाकलन क्या होता है, minus cos t. Sine t का समाकलन क्या होता है, इसको अंदर वापस लिख दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साइन टी का समाकलन माइनस कोस टी होता है, एक माइनस पहले लिखा है तो माइनस माइनस प्लस हो गया, cos t plus c. T का मान वापस रख दिया हमने एक बटा एक्स, तो आंसर आया कोस ए एक, एक बटा x plus c. This is your answer. I hope it's clear. चलिए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। ये लिखा है समाकलन x की पावर सात बटा एक प्लस एक्स की पावर सोलह डी एक्स। देखो ये सात है, ये सोलह है। देखो सोलह को पहले आठ की पावर दो लिख दिया, आठ दूना सोलह। अब देखो आठ को जब भी आप समाकलन करोगे, आठ को का अवकलन करोगे तो कहीं ना कहीं x की पावर सात बनेगा, एक कम हो गया, बिल्कुल बनेगा। हमने इसलिए सोलह को आठ की दो कर दिया, एक बटा सॉरी आठ की x की पावर आठ और उसका स्क्वायर कर दिया। अब हम क्या करेंगे, x की पावर आठ को टी मान लेंगे, x की पावर आठ को टी मान लेंगे। अब हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों का क्या करेंगे, इसमें अवकलन कर देंगे। ये देखिए तो आपका आठ एक्स की पावर सात बन जाएगा। देखो एक्स की पावर आठ को सात मान लिया हमने, दोबारा से लिख दिया। जब आप x की पावर n वाला अवकलन वाला फॉर्मूला लगाओगे तो स्टार्टिंग में आ जाएगी घात आठ एक्स, एक घात कम हो जाएगी सात, आठ एक्स की घात सात बराबर डी टी बटा डी एक्स, एक्स से सापेक्ष कर रहे हो। अब इस आठ को इधर भेज दिया तो डी एक्स की पावर सात डी एक्स बराबर डी टी बटा आठ। अब सवाल में जहाँ जहाँ d x x square d x था वहाँ पे डी टी बटा आठ हो गया और वन प्लस टी स्क्वायर, ये चीज़ आपको समझ में आई गई होगी। अब इस एक बटा आठ को हमने बाहर रख दिया, ये रहा एक बटा one plus tan square d t. अब देखो एक बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला होता है टेन इनवर्स एक्स, यहाँ पे एक्स की जगह टी है तो tan inverse t plus c, एक बटा आठ झुका तू टेन इनवर्स टी का मान वापस एक्स पर एक्स की पावर आठ plus c. This is your answer. यहाँ से एक बार समझिए, एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर डी टी बटा आठ आ गया था। अब जहाँ भी सवाल में एक्स स्क्वायर डी एक्स था वहाँ पे डी टी बटा आठ रख दिया और यहाँ पर वन प्लस टी स्क्वायर, तो एक बटा आठ को स्टार्टिंग में लिख दिया, one upon one plus t square हो गया। One upon one plus t square क्या होता है, टेन इनवर्स टी, एक बटा आठ झुका तू प्लस सी, टी का मान वापस रख दिया, तो ये आपका आंसर बन गया एक बटा आठ टेन इनवर्स एक्स की पावर आठ प्लस सी।
राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। समाकलन का निशान एक्स बटा वन प्लस एक्स की पावर चार, चार को हमने दो की दो लिख दिया, चार को दो की दो लिख दिया, एक्स की पावर दो को टी मान लिया, एक्स की पावर दो का अवकलन करोगे तो दो एक्स टी एक्स बराबर डी टी, दो आपका बटे में चला गया, एक्स टी एक्स बराबर डी टी बटा दो, जहां भी एक्स टी एक्स लिखा होगा सवाल में वहां पे डी टी बटा दो कर दिया, वन प्लस टी स्क्वायर, देखो वन हो गया, प्लस हो गया, टी स्क्वायर हो गया, एक बटा दो को बाहर रख लिया, one upon one plus t square d t, one upon one plus t square क्या बना टेन इनवर्स टी, तो एक बटा टेन, एक बटा दो tan inverse t plus c, t का मान वापस रख दिया, एक बटा दो tan inverse x square plus c, this is your answer, right. चलिए क्वेश्चन नंबर छः करते हैं। ये लिखा है समाकलन का निशान साइन रूट एक्स बटा रूट एक्स। देखो बहुत आसान है, अगर आप रूट एक्स को टी मानोगे एक बटा दो रूट एक्स तो नीचे वाला रूट एक्स प्राप्त हो जाएगा। तो हमने रूट एक्स को टी मान लिया, रूट एक्स का अवकलन करोगे एक बटा दो रूट एक्स बराबर डी टी बटा डी एक्स, इस दो को इधर भेज दिया, डी एक्स को इधर भेज दिया, तो डी एक्स बटा रूट एक्स बराबर दो डी टी हो जाएगा, हो जाएगा। अब जब सवाल में जहां भी डी एक्स बटा रूट एक्स होगा वहां हम क्या कर देंगे दो डी टी। देखो ये तो रहा साइन, सवाल को ध्यान से देखना, साइन इस रूट एक्स की जगह हमने कर दिया टी, देखो ये कर दिया। अब डी एक्स बटा रूट एक्स की जगह हमने कर दिया दो डी टी, दो डी टी कर दिया, राइट। तो दो बाहर आ गया आपका और आपका साइन टी, राइट। और साइन टी का समाकलन क्या होता है माइनस के कोस टी प्लस सी, तो ये प्लस माइनस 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 के दो कोस टी का मान वापस रख दिया root x plus c, right. बहुत आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये देखो ये सेवन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। One upon x into under root x square x की पावर छः माइनस वन। अब देखो हमने क्या किया, जहाँ छः है उसको तीन का दो कर दिया, तीन का दो कर दिया, माइनस वन कर दिया। अब हमने एक्स की पावर तीन को टी मान लिया, एक्स की पावर तीन का जब आप अवकलन करोगे तो तीन एक्स स्क्वायर बराबर डी टी बटा डी एक्स हो गया, यहाँ से एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर डी टी बटा तीन हो गया। अब ध्यान से देखना, अब हमने क्या किया, डी एक्स बराबर यहाँ से ये एक्स स्क्वायर भी यहाँ चला गया, एक्स डी एक्स बराबर डी टी बटा तीन एक्स स्क्वायर। अब ध्यान से देखिएगा, जहाँ सवाल में केवल डी एक्स होगा, जहाँ पर सवाल में डी एक्स होगा वहाँ हम क्या कर देंगे डी टी बटा तीन एक्स स्क्वायर कर देंगे। ध्यान पूर्वक समझिएगा बिल्कुल। अब देखो समाकलन का निशान, सवाल में एक बटा एक्स ये लिखा हुआ है, रूट लगाया हुआ है, एक्स की पावर छः को यानी कि तीन की दो को हमने क्या कर दिया टी स्क्वायर माइनस वन कर दिया। अब इस डी एक्स को इन इस डी एक्स को हमने लिख दिया डी टी बटा तीन एक्स स्क्वायर। I hope आपको समझ में आया होगा। फिर से देखिए, एक बटा एक्स चूका तू, यहाँ पे एक्स की पावर तीन की जगह टी, तो under root t square minus one into d x की जगह हमने क्या कर दिया डी टी बटा तीन एक्स स्क्वायर, डी टी बटा तीन एक्स स्क्वायर। अब देखो एक तो एक्स स्क्वायर ये रहा और एक एक्स ये रहा, तो तीन एक्स की पावर तीन हो जाएगा, या आप ऐसे समझो एक्स की पावर तीन होगा। तो अब अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, जहां भी एक्स की पावर तीन होगा हम फिर से टी लिख देंगे, फिर से क्या लिख देंगे टी, जहां भी एक्स की पावर तीन होगा वहां हम फिर से टी कर देंगे, राइट। तो चलिए देखते हैं हमने क्या ऐसे ही किया है।
देखो इसको पहले मैंने दोबारा उतार लिया आपको समझने के लिए, समझाने के लिए। डी टी बटा एक्स ये दोबारा उतार लिया। देखो एक बटा तीन तो हम बाहर लेकर आ गए, तो ये ना डी टी बटा एक्स की पावर तीन अंडर रूट में टी स्क्वायर माइनस वन, तो एक्स की पावर तीन को फिर से टी लिख दिया under root t square minus one. अब इसके बाद ये वाला फॉर्मूला आपको बनता है सेक इनवर्स टी का, one upon x into under root x square minus होता है सेक इनवर्स एक्स होता है, तो ये टी है तो सेक इनवर्स टी होगा, टी का मान वापस रख दिया, this is your answer, right. चलिए क्वेश्चन नंबर आठ करते हैं। ये देखिए इतना आसान क्वेश्चन है, ई की पावर टेन इनवर्स एक्स बटा one plus x square d x. आपको आराम से दिखा दे रहा है, एक बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर अवकलन होता है किसका, टेन इनवर्स एक्स का। तो हमने टेन इनवर्स एक्स को टी मान लिया, एक बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर डी टी बटा डी एक्स हो गया, डी एक्स को इधर पहुंचा दिया, डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर डी टी। तो सवाल में डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह हम डी टी कर देंगे और इस भाई साहब ये ई जू का तो और इस टेन इनवर्स एक्स को टी माना था, तो सवाल बन गया समाकलन का निशान ई की पावर टी डी टी। अब ई की पावर टी का ई की पावर टी होता है प्लस सी, टी का मान वापस रखोगे, ई की power tan inverse x plus c, this is your answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सवाल नंबर नौ लिखा है ई की power m sine inverse x upon under root one minus x square. वही बात है जो पहले वाले क्वेश्चन में थी, साइन इनवर्स एक्स का अवकलन होता है one upon one minus under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसलिए हमने साइन इनवर्स एक्स को टी मान लिया। साइन इनवर्स एक्स का जब आप अवकलन करोगे एक बटा under root one minus x square बराबर डी टी बटा डी एक्स, डी एक्स इधर पहुंच जाएगा, डी एक्स डी एक्स बटा under root sine inverse x को टी मान लिया, साइन इनवर्स एक्स का दोनों पक्षों का अवकलन करोगे तो one upon under root one minus x square बराबर डी टी बटा डी एक्स, डी एक्स इधर पहुंच जाएगा, डी एक्स बटा under root one minus x square बराबर डी टी। अब आप क्या करोगे, इसको ऊपर फिल कर दोगे तो आपका बन जाएगा ई की power m t d t. E की पावर एम टी का ई की पावर एम टी और एम का अवकलन नीचे आ जाएगा प्लस सी, एम का मान वापस रख देना, सॉरी टी का मान वापस रख देना, ई की power m sine inverse x बटा एम प्लस सी। तो ये आपका आंसर, वहाँ पे एम नहीं था, यहाँ पर एम था, इसलिए वो एम बटे में आ गया। चलिए आखिरी क्वेश्चन करते हैं आज के लिए। आखिरी क्वेश्चन है ये समाकलन का निशान ए की पावर एक्स बटा अंडर रूट में वन माइनस ए की power two x d x. अब जहाँ टू एक्स है उसको पहले ए की पावर एक्स की पावर दो कर दिया, ऐसा इसलिए किया ताकि आप ए की पावर एक्स को टी मान सको। ए की पावर एक्स को टी मान लोगे, ए की पावर एक्स को टू टी मानोगे तो ए की पावर एक्स का अवकलन होता है ए की पावर एक्स लोगे, ए की पावर एक्स का अवकलन क्या होता है ए की पावर एक्स लोगे, टी का डी टी बटा डी एक्स। I hope आपको समझ में आ गया होगा, राइट। ए की पावर एक्स का अवकलन क्या होता है ए की पावर एक्स लोगे, ए की पावर एक्स लोगे। चलिए आगे देखते हैं। तो अब आपने ब्रज गुना करी होगी ए की power x log x, a की पावर एक्स, ए की पावर एक्स लॉग D log a d x बराबर डी टी। अब हमने क्या किया, ए की पावर एक्स और डी एक्स को इकट्ठा कर दिया और ये लॉग ए इधर दूसरे के बटे में चला गया। ए की पावर एक्स डी एक्स बराबर डी टी बटा लॉग ए। जहाँ भी सवाल में ए की पावर एक्स डी एक्स होगा वहाँ डी टी बटा लॉग ए कर देंगे, तो डी टी बटा लॉग ए हो गया under root one minus t square. A की पावर एक्स का स्क्वायर लिखा हुआ था ना, तो वहाँ पे टी स्क्वायर कर दिया। अब एक बटा लॉग ए बाहर आ गया क्योंकि गुणांक बन गया, और one upon under root one minus t square, ये आपका साइन इनवर्स का फॉर्मूला होता है, plus c, one upon log a sine inverse t plus c, t का मान वापस रखोगे ए की पावर एक्स प्लस सी, तो दिस इज योर आंसर. एक बार फिर से बताता हूँ, सबसे पहले आपने क्या किया इस सवाल में, जहाँ ए की पावर दो एक्स लिखा था ए की पावर दो एक्स को ए की पावर एक्स की दो लिख दिया, ए की पावर एक्स को टी मानोगे, दोनों पक्षों का अवकलन करोगे, अवकलन करने के बाद क्या आएगा, ए की पावर एक्स लॉग ए आ जाएगा और आपका डी एक्स बराबर डी टी हो जाएगा। तो ए की पावर एक्स डी एक्स को एक तरफ कर दोगे आप, ए की पावर एक्स डी एक्स को एक तरफ कर दोगे और आपका डी टी बटा लॉग ए हो जाएगा। तो यहाँ पे सवाल में आपने ऐसे फिल कर दोगे तो आपका ये बन जाएगा एक बटा log a sine inverse a की power x plus c. This is your answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी हमारे समझाने में कोई कमी रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, हम अपने समझाने के तरीके में और इम्प्रूवमेंट करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.